नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे इस नए व्लोग में तो आज हम जाने वाले हैं बोध गया वही बोध गया जिसे ग्यान एमा मोक्षी की भूमी भी कहा जाता है वही बोध गया जहां भगवान बुद्ध को ग्यान प्राप्त हुआ था बौदो दुवारा पित्र शेहरों में से एक माना जाता है तो आएए करते हैं बोध गया दर्शन पुत्रम शर्णम कच्छावी संक्रम शर्णम कच्छावी संक्रम शर्णम कच्छावी पुत्रम शर्णम कच्छावी वह वह भी आजगें बोध गयमें और वह भी दिखाएंगे आपको यह कुछ जे स्टॉल पी लगे हुए हैं आप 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 कर दो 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 और फिर हम इसके बाद सबसे पहले गए महाबोधी मंदिर यह मंदिर बोध गया के मुख्य आकरशनों में से एक है इस विहार में गौतम बुद की एक बहुत बड़ी मुर्ती स्थापित है यह मुर्ती पदमासन की मुद्रा में है यहाँ यहाँ अनुशूती प्रचरित है यहाँ मुर्ती उसी जगह पर स्थापित है जहाँ गौतम बुद को ज्यान प्राप्थ हुआ था और यह है बोधी विरिक्ष महाबोधी मंदूर पर इसर में स्थित एक पीपल का विरिक्ष है इसी विरिक्ष के नीचे इसापूर्व 531 में भगवान बुद को ज्यान प्राप्थ हुआ था भगवान बुद ने यहाँ छटा सप्ता ध्यान में बिताया था वे जब ध्यान अवस्था में थे तब अचानक आंधी वर्षा आ गई प्राकृतिक गद्विब्दा से नागराज मुचलिन ने उनकी रक्षा की और उसके बाद हम गए आर्केलोजिकल म्यूजियम यह एक छोटा सा संग्राले है जिसमें केवल तीन हॉल है इस संग्राले में हिंदू और बहुत धर्म की कई मुर्तियां और कलाकृतियां हैं और खुदाई में मिली कुछ अन्य चीज़े भी रखी गई है अब हम लोग यह आये हैं अब हम लोग आये हैं दिश्क्री मंदीर में अब हम लोग आये हैं दूसरी टेंपल में और इसका टाइमिंग है अच्छा सरी टामिंग पर आये हैं तो आप यहां देख सकते हैं डिजाइनिंग कितनी हुम से की गई है कितनी बारकी से की गई है हाँ यहां लिखना है फुल नहीं तो हम देख सब्सक्राइब है सब्सक्राइब है काड़ नही हाई और फिर जैसे ही हम यहां से बाहर निकले हमें यह मिल गए पता नहीं यह लोग किस कंट्री से थे हमने इन से बात करने का बहुत राय किया अपनी तूटी फूटी इंग्लिश के साथ मगर यह समझ न सके हमारी बातों को और इनकी बातों को हम न समझ सके अगर आपको समझ मा रही हो तो कमेंट बॉक्स में जरूरू बताए हम लोग के आपर हम लोग मिल गया तहीं आपर और से हाइ यह लोग बहुत अच्छे हैं और मतां इस विश कंट्री दो लिए विश कंट्री दो यू लिए अन तैलिंग यू विश कंट्री दो यू लिए फ्रम यूर कंट्री ने ने और फिर हमने इनके साथ कुछ फोटोग्रैप्स भी क्लिक की जो कि मैं इन्हें ब्लुटूथ के द्वारा सेंड कर रहा हूं तो आप वो फोटोग्रैप्स आप भी देखिए और इस पीक में मेरे साथ मेरा भांजा है और ये रही हमारी पुरी फैमिली विथ मम्मी अन दीदी और जैस्ट इसके बगर में चैनिज टेमपल थी तो उसके बाद हम वहा गए तो अब आप भी देखिए और इसके बाद हम गए असिफिट टेमपल असिफिट की उचाई पर खड़ी महान बुध परतिमा भगवान बुध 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 गया से जोड़े धार्मिक और अध्यात्मिक स्मारकों में से एक है देश की सबसे उची बुध मुर्तियों में से एक है या बुध परतिमा को पूरा करने के लिए 12,000 राजमिस्तियों को साथ सा लग गए थे या परतिमा बलुवा पत्थर ब्लॉक और लाल ग्रेनाइट का एक मिश्रन है तो गाइज अभी हम लोग आएवे अशी फिट इस जाइन गुद्धा टेमपल और यहां भीड बहुत है यहां बहुत दाखा भीड है अब लोग अधर जाएंगे अश्कों दिखाते है यह मारी फ़िव बहुत है अस्ति वीट मूर्ती के पास हम खड़े हैं जजाइन उद्धा यह रहा उपर पार्क में आए है इसका नाम है माया सरोवर यह रहा इसके अंदर अब लोग जाएंगे शायद यह बोटिंग भी हो रहा मेभी तो बोटिकेट्स रख्टा 20 रुपर लग रहे हैं पर परसन यह रहा यह रहा यह रहा ज़र पर जाएंग यह रहा कम मेरे मामा को इतने बड़े कप पेंगा ngdang कर रा हैं तो आप Yak exploring अमन कर रहा है यह सबfelे दार आप यह उप्सक्राच कहलkee कुछ अबन कर जो चोटा हो जाता है मुद्फ है ऊपिद है कि इस luck में ते यह आप लोगी पीना अच्छा है तो फाइनली गाइज हम लोग बहुत गूम चुके हैं बहुत गया हम लोग बहुत सारी जगह पर आज भूमें हैं और आपको भी दिखा है और यहां दो गूम लिया आप हो चुकि शाम और क्योंकि नमेंबर का टाइम है तो थोड़ा थंड बाइब बाइब